कॉलेजियम में केवल जातिवाद से दिमाग में रख करके निर्णय दिए जाते हैं और उसी के आधार पर आज बनिया केजरीवाल को जमानत मिल जाती है और एक आदिवासी मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को जमानत नहीं मिलती है, वो खारिज कर दी जाती है। देखिए, संविधान को तो लोग ये तब उठाते हैं जब इन्हें संविधान प्रेमियों का वोट लेना होता है, जब देश की एक्चुअल जनता का वोट लेना होता है, जब देश के दलितों का वोट लेना होता है, जब इनको अम्बेडकरवादियों को अपनी ओर मोड़ना होता है, तो ये संविधान की तस्वीर उठाते हैं, संविधान गोदी में उठाते हैं, बाबा साहब डॉक्टर ambedkar की तस्वीरें लगाते हैं, भगत सिंह की तस्वीरें लगाते हैं, क्योंकि इन्हें पता है कि वोट को कैसे लाया जा सकता है। तो जो इनकी सोच है वो उन तस्वीरों के एकदम विपरीत है। बाबा साहब डॉक्टर ambedkar की विचारधारा के खिलाफ जाकर उनकी तस्वीर लगाना, ये कौन सी समझदारी है? क्या हम समझते नहीं है? क्या अम्बेडकरवादी अब इतने मूर्ख रहेगा कि आपको समझेंगे नहीं? अरे अम्बेडकरवादी तो वो चीज़ है, तुम्हें सूंघ लेता है, दूर से पता कर लेता है कि तुम्हारी सोच और तुम्हारी नीयत में क्या चल रहा है। जेल से तो छूटते हो तुम कोर्ट से, कानून से, बाबा साहब के संविधान से। बाबा साहब के चरणों में जाना चाहिए था पहले, बाबा साहब को धन्यवाद देना चाहिए था कि बाबा साहब डॉक्टर ambedkar आपके संविधान, आपके कानून की वजह से आज मैं जेल में, दुश्मन ने जबरदस्ती जेल में डाल दिया और आज आपके कानून की वजह से मैं जेल से बाहर निकल आया। उनका आभार व्यक्त करना चाहिए था, लेकिन किसके पास गए? हनुमान के पास। इस श्रद्धा को यूज भी तो करना चाहिए। जैसे आप बाबा साहब डॉक्टर ambedkar का संविधान है, उसमें वोटिंग का राइट है, उसमें लीडर बनने का राइट है, उसको अपना रहे हो ना आप, उसको यूज कर रहे हो ना, तो ऐसे ही इन देवताओं की शक्तियों का यूज भी तो करना चाहिए कुछ। या फालतू में शक्तियों का बस प्रचार होगा लेकिन उसका काम कुछ नहीं होगा। डॉक्टर ambedkar का संविधान है, कानून है, तो उस पर आप चल रहे हैं ना, उस पर यहाँ व्यवस्थाएं बनी हुई हैं, सिस्टम बना हुआ है। लेकिन अगर आस्था है तो आस्था का तुम्हें लगता है कि वो ताकत है, तुम्हारी आस्था है, तो उसका उसका कुछ काम भी तो करवा के दिखाओ, प्रैक्टिकल भी तो करा के दिखाओ। या केवल ऐसी ढोंग पाखंड को बढ़ावा देने के लिए तुम चल देते हो मंदिरों के ऊपर? लोग तो यही सोचेंगे कि उसकी कृपा से निकला, चला गया माथा टेकने के लिए। पढ़े लिखे लोगों ने, ऐसे लोगों ने ज़्यादा ढोंग पाखंड को गरीबों में और उन गरीब लोगों के अंदर ज़्यादा ठूंसा है, क्योंकि गरीब को ये लगता है कि मैं अब लड़ाई ना लड़ूंगा किसी से, मेरा जो मुद्दे हैं, मेरे जो, मेरी जो समस्या है, प्रॉब्लम्स है, उनका जो सोल्यूशन है वो भगवान कर देगा, मैं माथा टेकूंगा, प्रसाद चढ़ाऊंगा। कि बाबा साहब डॉक्टर ambedkar की तस्वीर लगाकर दलितों का वोट लूटा जाता है, भगत सिंह की तस्वीर लगा करके क्रांतिकारी युवाओं और जोशीले युवाओं का वोट लूटा जाता है, और उसके बाद में मंदिरों में मस्जिद, मंदिरों में जाकर के धार्मिक और ढोंगी पाखंडियों का वोट लूटा जाता है। तो इसका मतलब ये शुद्ध ऐसी एक निकृष्ट राजनीति की जो मानसिकता है ये वो है, ना कि ये शुद्ध या किसी के भला करने की राजनीति है या विचारों की राजनीति। विचारों से कोई लेना देना नहीं है इनका।
नमस्कार, मैं ओमदेव। आज हम हैं दिल्ली में, हमारे साथ हैं दीदी निर्देश जी। निर्देश जी, हमारे देश में दो मुख्यमंत्री जेल गए थे, एक तो हेमंत सोरेन, वो इस्तीफा देकर गए थे, और दूसरे अरविंद केजरीवाल। केजरीवाल साहब जो अंतरिम जमानत पर बाहर आ गए हैं, वो प्रचार प्रसार कर रहे हैं अपना बड़े अच्छे तरीके से, लेकिन हेमंत सोरेन अभी भी जेल में हैं। लोग सवाल उठा रहे हैं, क्या आदिवासी होने की वजह से हेमंत सोरेन को जमानत नहीं मिली है? आप इस पूरे मामले को किस तरह से देखती हैं?
इस देश में आदिवासी और अनुसूचित जाति और obc इनके साथ हमेशा से भेदभाव होता आ रहा है और आज भी इस आ, बात को साबित करने के लिए आप इस प्रकरण को बहुत बारीकी से देखें। जब हेमंत सोरेन को जेल पहुंचाया था तो उस वक्त हेमंत सोरेन ने एक नैतिकता और मानवता, बस एक नैतिकता निभाते हुए, जबकि वो चाहते तो अपने पद लेकर के जेल जा सकते थे। एक रात पहले उन्होंने एक आम कार्यकर्ता को पार्टी के, पार्टी सौंप दी और मुख्यमंत्री पद को सौंप करके वो जेल चले गए। इधर केजरीवाल मुख्यमंत्री होते हुए मुख्यमंत्री जो पद है उसको वो वहीं से चला रहे हैं जेल से। उसके बावजूद भी मुख्यमंत्री होने के नाते इनको जमानत मिल जाती है, केजरीवाल को जमानत मिल जाती है, लेकिन हेमंत सोरेन अभी भी जेल में है। जब हेमंत सोरेन जेल गए थे तो लाखों लोग सड़कों पे थे, लाखों लोग, और केवल और केवल वहीं के लोग इतने हो गए थे कि पूरा देश देख रहा था और रो रहे थे लोग हेमंत सोरेन के लिए। लेकिन जब केजरीवाल के लिए रामलीला ग्राउंड भरने की बात हुई, बल्कि इंडिया अलायंस की तरफ से हुई, सारी पार्टियां थी उसमें, सारी पार्टियों का के बाद भी, हाँ, और जो उन पार्टियों के दम लगाने के बाद भी केजरीवाल के लिए रामलीला ग्राउंड नहीं भरा गया।
दो तीन पार्टियां थी उसमें।
तो यही पहचान है, वो ग्राउंड का नेता है। हालांकि गठबंधन में दोनों साथ हैं, पर कोर्ट ने अपनी जो है कॉलेजियम की जो नीयत है वो दिखा दी है कि कॉलेजियम केवल जातिवाद को बढ़ावा देने के लिए बना है। देर से न्याय मिलना भी अन्याय के बराबर होता है। और अगर आज उनको बेल ना दे करके केजरीवाल को बेल दे दी जाती है तो ये देर से ही भले, लेकिन अगर वो चाहें कि भी चुनाव के बाद उनको बेल दे दें, चुनाव निकल जाएगा। आप तो उनका जो जरूरी काम के टाइम पर आप उनको जेल में बंद करो, जिस मकसद से आपने रखा था आप वो पूरा कर रहे हो ना। लेकिन केजरीवाल को जेल में ले जा करके पहले लोगों की भावनाओं को आ, आ, मतलब उनके साथ जोड़ने की कोशिश करते हैं। ये सब आरएसएस के एजेंडे होते हैं, क्योंकि जो केजरीवाल है ना, पूरा आरएसएस का ही छोटा बेटा है और ये उसी पर काम करता है। एक तरफ उनकी जब पाखंड ढोंग आप देखेंगे ना, जिसके खिलाफ हम लोग लड़ रहे हैं, जो मूवमेंट, जो भी दो विचारधाराएं देश देश में काम कर रही हैं, जब केजरीवाल जेल में गए तो उनकी पत्नी आ, कह रही हैं एक वीडियो पर कि केजरीवाल जी ने संदेश भेजा जेल से कि मैं भले ही मेरा शरीर जेल में है, लेकिन मेरी आत्मा आप लोगों के आसपास है, आप महसूस करिए। और पीछे तस्वीर लगी हुई है बाबा साहब डॉक्टर ambedkar की और भगत सिंह की, जो दोनों ने ही पाखंड को तो छोड़िए, धर्म तक को नकार दिया।
भगत सिंह।
उस धर्म को नकार दिया जिस धर्म में ये ढोंग है, जिस धर्म में भूत या तंत्र मंत्र है। तो ऐसे लोगों की तस्वीर लगा करके उनकी पत्नी क्या साबित करना चाहती हैं कि लोगों को भावनात्मक रूप से जोड़ना चाहती हैं, लोगों को भूतिया खेल खिलाना चाहती हैं। तो ऐसी स्थिति में ऐसे लोगों की मेंटेलिटी को भी जानना चाहिए। हमारी लड़ाई किसी bjp, कांग्रेस या केजरीवाल या या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से नहीं है, ना राहुल गांधी जी से। हमारी जो लड़ाई है वो ऐसी विचारधारा से है जिस विचारधारा में हमें हजारों वर्षों तक सताया गया और आज भी सताने के लिए वो हिडन एजेंडा चलाते रहते हैं। पॉलिटिकल रूप से भले ही वो आपस में लड़ते दिखाई देते हों, लेकिन अंदरूनी जो हमारे प्रति नफरत है वो दोनों की बराबर सोच है, वो समस्त इन पार्टियों की बराबर दिखाई देती है।
इन्होंने एक नारा और दिया था कि जेल का जवाब वोट से दो, लेकिन जेल में तो राम रहीम भी हैं, आसाराम भी हैं, क्या फिर वो भी वोट मांगेंगे कल को आकर बाहर से?
बिल्कुल, वो मांगते ही हैं। जितने भी आप देखेंगे, जो राम रहीम है अभी पीछे निकाल दिया था, आ, क्या नाम है उसका, राम रहीम, वो निकाल दिया था, आशाराम निका आ, नहीं रा, राम रहीम निकाल दिया था, बेल पर ले आए थे। और जब हरियाणा में चुनाव था तो प्रचार करवाया था उनसे, तो वोट के लिए जैसे बाबा ट्रिक अब बाबाओं को इस्तेमाल किया जाता है, उन्हीं बाबाओं की भाषा केजरीवाल जी जेल से बोल रहे हैं कि जेल की जो जवाब है वो वोट से देना। क्यों भाई, तुम जेल में गए, तुमने जेल जा करके अगर तुम इस्तीफा देकर जाते, तुम किसी को सौंप कर जाते, तो तुमने जेल जाकर तुम्हारे अंदर कितना लालच भरा होगा, तुमने अपना पद नहीं छोड़ा, तुम पद चला रहे हो। ऐसे तो कल कोई अपराधी जितने भी हैं इस तरह से अगर तुम नैतिकता ही नहीं निभाओगे, माना कि संविधान में तुम्हें ये अधिकार मिला है कि तुम जेल जाके ये चला सकते हो, इसकी कोई डेफिनेशन नहीं दी है कि उस समय पे क्या किया जा सकता है, उस समय छोड़ना चाहिए नहीं छोड़ना चाहिए, लेकिन तुमने तो नैतिकता तक नहीं निभाई। हेमंत सोरेन में इतनी नैतिकता तो है कि वो जाते टाइम पे अपना पद देकर गए, लेकिन केजरीवाल में तो इतनी नैतिकता नहीं थी कि पार्टी का पद किसी को, मुख्यमंत्री का पद किसी को दे जाते। और ऐसे लोग फिर ढोंग करते हैं त्याग का, बलिदान का। फिर ऐसे लोग बात करते हैं भगत सिंह की, जिस भगत सिंह ने बाईस साल की उम्र में अपने भरी जवानी में पूरा जीवन कुर्बान कर दिया देश के लिए, फांसी पर लटक गए और धर्म को उन्होंने कह दिया कि मैं नास्तिक हूँ, मैं किसी धर्म, इस धर्म को मानता ही नहीं जिन धर्म को मैंने पढ़ा, ये धर्म नहीं है, ये ढोंग है, ये लोगों के लिए दुष्ट हैं, जो गरीब है गरीब को गरीब रखने का षड्यंत्र है। तो ऐसे लोगों की लगाते हो तस्वीर और करते हो वो, वो हनुमान जी के चरणों में जाके नमन, तो कैसे पता चलेगा कि तुम क्लियर कहाँ हो, तुम किस तरफ हो। तुम उस, अगर तुम भगत सिंह की तस्वीर लगा रहे हो तो भगत सिंह ने कहा मैं नास्तिक हूँ, तो नास्तिक होकर के फिर नास्तिक का फॉलोवर एक मंदिर में कैसे जाकर के माथा टेक सकता है? अगर वो टेक भी सकता है तो फिर इसके इसके बारे में बताए कि इसका कोई लॉजिक है, मैं इसलिए जा रहा हूँ भाई। अगर मैं मैं कहती हूँ कि मैं धार्मिक हूँ और मैं खुद को धार्मिक मानती हूँ, लेकिन मैं वो धर्म मानती हूँ जो धर्म मानवता सिखाए, जो धर्म त्याग सिखाए, कुर्बानियाँ सिखाए, जो धर्म दूसरों से मोहब्बत करना सिखाए, लोगों को भाईचारा जोड़ना सिखाए। लेकिन अगर मैं इसके अलावा किसी मंदिर पर जा रही हूँ या मैं किसी दरगाह पर जा रही हूँ या मैं किसी मज़ार पर जा रही हूँ, तो फिर मैं उसको मैं डिफाइन करूंगी, मैं बताऊंगी कि मैं क्यों गई, इसके पीछे रीजन क्या था। इसलिए नहीं कि मैं इसको मानती हूँ, अगर मैं नहीं नहीं बताऊंगी तो लोग तो ये सोचेंगे हो सकता है ये इसको ही मानती है, उसको ही मानती है, उसको ही मानती है, और लोग गुमराह हो जाएंगे। तो इस तरह से जो ये डबल स्टैंड करके इस समय नेता तैयार हो रहे हैं, ऐसा डबल स्टैंडर्ड नहीं चलेगा। जनता को जागरूक होने की जरूरत है, जनता जाने समझे।
हमारे देश की मीडिया ने अरविंद केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल का जो इतना मेहनत की गई थी, उनके जेल जाने के बाद में काफ़ी प्रशंसा करी सुनीता केजरीवाल की, लेकिन हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन भी काफ़ी आंदोलन कर रही हैं, वो मेहनत कर रही हैं अपने पति को छुड़ाने के लिए, लेकिन उनका कहीं जिक्र नहीं होता उस तरह से मीडिया में।
ना जिक्र होता ना मीडिया उनकी रैलियों को कवरेज देती है, क्योंकि कल्पना सोरेन को वो समझते हैं कि कल्पना सोरेन जो महिला पूरे इतनी बड़ी भीड़ को डील कर सकती है, इतने सारे लोगों को वहाँ पूरा आ, उनके बाद जाने के बाद वहाँ पूरा संभाल रही है। और आप देखेंगे कल्पना सोरेन जब बोलती है और एक तरफ सुनीता सुनीता केजरीवाल बोलती है, तो दोनों में कितना बड़ा अंतर है। एक वो ऐसे बोलती है कि सुनीता केजरीवाल जैसे कि उसके अंदर शब्द नहीं है, या जितने शब्द बता दिए इतना बोल रही है, देखेगी इतना ही बोल पाएगी। लेकिन कल्पना सोरेन मंच से बिना देखे दहाड़ती है, लोगों की आंखों में आंखें डालकर बात करती है, वो भावनाओं से बोलती है, उसमें कोई दिखावटीपन नहीं है, उसमें कोई नकलीपन नहीं है, वो जो है एक्चुअल है। और वो जितना भी वहाँ पर काम चल रहा है, मुझे लगता है कि उस काम को मीडिया को तरजीह देनी चाहिए थी, ये बात रखते हुए कि एक आदिवासी समाज जो पूरी तरीके से एक व्यक्ति को अपना नेता मानता है, मसीहा मानता है, कम से कम उसका जो एक्चुअल काम है वो तो दिखा दे, बना के मत दिखाओ, नकली मत दिखाओ या बढ़ावा चढ़ावा करके मत दिखाओ, कम से कम इतना तो दिखाओ जितना वहाँ चल रहा है। तो कल्पना सोरेन को अनदेखी ही ये इन लोगों की मानसिकता को दर्शाता है। और इधर सुनीता केजरीवाल को ज़्यादा से ज़्यादा हाइप दिखाना, ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ा चढ़ाकर दिखाना, जितनी इतनी है लेकिन इतना दिखाना, यही इनकी मानसिकता का परिचय है कि ये दोगलापन करते हैं। फैक्ट है। और इस भारत के अंदर कॉलेजियम कलंक है, क्योंकि कॉलेजियम से इस देश के अंदर केवल चार पांच फैमिली ऐसी हैं जिनके जज बनते हैं, बाकी देश की जो जनता है हंड्रेड परसेंट जनता कहेंगे उसमें चार पांच परिवारों को आप पूरा देश नहीं मान सकते। तो इस देश की जो बाकी जनता, क्या उसमें स्किल नहीं है, क्या उसमें काबिलियत नहीं है? क्या जब एक आ, आप देखेंगे कि एक चपरासी का भी ऐसा एग्ज़ाम होता है, उसकी भी समिति बनती है, उसकी भी एक इंटरव्यू होते हैं, लेकिन यहाँ कॉलेजियम को कॉलेजियम जज ही उसको चुन लेगा, सरकार की सहमति चुन लेगा और सरकार उसमें पूरा इन्वॉल्व होती है, जज ही जज को चुनता है, सरकार उसमें इन्वॉल्व होती है, तो फिर वो तो उसके साथ ही मिलकर के काम करेंगे ना, उसी मानसिकता के लोगों के साथ वोटिंग होगी, उसी वैसे ही लोग चुनेंगे।
इंटरव्यू वगैरह होता जज ही जज को चुनता है।
तो ये जो चुनाव की जो इनमें प्रक्रिया है ये गलत है। या तो फिर अगर जब लोकतंत्र में चुनाव की वैल्यू इतनी है कि जनता वोट देकर के एक नेता को चुनती है, एक गांव का प्रधान भी सारे लोगों के वोट से चुना जाता है, तो वहाँ पे केवल चार जजों के वोट से एक जज कैसे चुन लिया जाता है? तो ये लोकतंत्र में ये कॉलेजियम जो है कलंक है, ये जनता के साथ सीधा साधा धोखा है। और जनता इसको समझे कि इसके द्वारा आपके जितने भी देश के जो कानून हैं जिनको सरकार खुद नहीं कर पाती, वो कोर्ट से कराती है, वो सुप्रीम कोर्ट से कराती है, ताकि वो खुद बची भी रहे और सुप्रीम कोर्ट पे आम जनता हमला नहीं कर सकती, आम जनता कुछ बोल नहीं सकती, बोलेगी तो तुरंत उसको अरेस्ट कर लिया जाएगा। इसलिए वो डायरेक्टली ना करके बहुत सारे कानून ऐसे हैं जो इनडायरेक्टली कोर्ट से कराती है। जैसे S C S T act का जो दुरुपयोग डाइल्यूट किया जा रहा था वो आ, सुप्रीम कोर्ट से कराया, चाहती तो सरकार कर सकती थी क्योंकि उन्हें पता था सरकार करेंगे तो वोट पर इफेक्ट पड़ेगा, लेकिन जब कोर्ट करेगा तो वोट पर इफेक्ट पड़ेगा नहीं, सरकार बची रहेगी, पार्टियां बची रहेंगी और कोर्ट पर वो डाल देंगे आरोप और कोर्ट का कोई कुछ क्या उखाड़ लेगा। तो ये बहुत चालाकी के साथ में कॉलेजियम सिस्टम के माध्यम से जजों के द्वारा इस देश की जनता के साथ, खासकर S C S T O B C के अधिकारों के साथ इस देश में धोखाधड़ी की जा रही है, छीना झपटी की जा रही है और उनको पता भी नहीं चलता कि कितने कानून इस देश के अंदर आ, ऐसे बन जाते हैं जो उनके खिलाफ होते हैं और उनके खिलाफ काम शुरू हो जाता है, तब पता चलता है कि ये कानून भी बन गया।